हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं नीतीश पाठक स्वागत करता हूं आप सभी का Target Adda Study YouTube channel पर। तो दोस्तों, SBI Clerk 2021 prelims examination को लेकर सभी कैंडिडेट्स के मन में एक यक्ष प्रश्न बना हुआ है कि क्या SBI clerk prelims examination July में होगा या फिर नहीं होगा, डेट आगे बढ़ेगी, पोस्टपोन होगा, या फिर अगर SBI clerk examination prelims July में होगा तो क्या मेंस की डेट वही रहेगी या फिर आगे बढ़ेगा। तो ये सारे सवालों के जवाब मैं आप सभी को इस वीडियो में देने वाला हूँ और कुछ और भी बातें मैं आप सभी को बताने चाहूँगा जो आपके SBI clerk examination या फिर RRB PO clerk examination के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe करिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा और वीडियो अच्छी लगेगी तो ज़्यादा से ज़्यादा Share कीजिएगा। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि जैसे कि SBI clerk examination जो है आपका टेंटेटिव था जून में, जून में नहीं हो पाया, फिर जुलाई में कयास लगाया जाने कि जुलाई में होगा। तो देखो आप सभी जैसे कि जो कोविड का सिचुएशन है, केस तो धीरे धीरे कम होते जा रहे हैं और आप सभी जैसे अगर ये मान के चलो कि जो हमारा एग्जामिनेशन वो पोस्टपोन होगा तो देखिए ये बहुत सही राय नहीं होगी आप सभी के लिए, क्योंकि अभी आपने देखा कि कल, कल नहीं परसों जो है आपका बिहार कोऑपरेटिव बैंक का admit card आ गया है, ठीक है, और 10 जुलाई को उसका एग्जामिनेशन है। तो कुल मिला के यह है कि जो बैंक का एग्जामिनेशन है वो स्टार्ट हो चुका है और एसबीआई भी इसी की फिराक में होगा। जैसे ये एग्जामिनेशन ख़त्म हो जाएगा, ज़्यादा कैंडिडेट्स नहीं होंगे इसमें, थोड़े कैंडिडेट होंगे और इनका पेपर एक ही दिन में ख़त्म हो जाएगा। तो एसबीआई भी अपना पूरी कोशिश करेगा कि इसके तुरंत बाद अपना पेपर कराने के लिए। बहरहाल अगर आपका जो ये प्रीलिम्स एग्जामिनेशन अगर 15 जुलाई के बाद जाता है तो आपका जो मेंस एग्जामिनेशन है वो भी पोस्टपोन होने के पूरे चांसेज हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा आपको टाइम तो नहीं मिलने वाला है इसमें, लेकिन हाँ कि थोड़े बहुत तो चांसेज यानी कि हैं कि जो आपको ये आपके मेंस एग्जामिनेशन को मिड अगस्त तक ले जा सकता है, अगर आपका जो प्रीलिम्स एग्जामिनेशन है वो आपका 15 जुलाई के बाद होता है तो। हालांकि अभी तक एसबीआई की तरफ से कोई नोटिस नहीं आया है ऐसा कि जिसमें ये बताया गया हो कि आपका जो प्रीलिम्स एग्जामिनेशन पोस्टपोन्ड हो रहा है या फिर जुलाई में नहीं कराया जाएगा और मेंस को एग्जाम को भी पोस्टपोन किया जा रहा है। तो इस तरह का कोई नोटिफिकेशन अभी एसबीआई की तरफ से नहीं है। तो कुल मिला के ये एक सिनेरियो तो बनता ही है कि आपका जो एसबीआई कोशिश कर रहा है कि आपके जो एग्ज़ाम है वो आपके जुलाई में कंडक्ट करा देंगे, क्योंकि आपने अभी देखा कि परसों एक S B I, sorry S S C M T S 2020 का जो नोटिफिकेशन था उसके लिए जो पेपर था 1 जुलाई 2021 से 20 जुलाई 2021 को होने वाला था। 25 तारीख को उसका नोटिस आता है कि आप जो एम टी एस का एग्ज़ाम है वो उसको पोस्टपोन किया जा रहा है। हालांकि एक जगह आपका देखिए एम टी एस का एग्ज़ाम पोस्टपोन होता है, वहीं दूसरी जगह बिहार कोऑपरेटिव बैंक का admit card आता है, ठीक है। तो कुल मिला के यह है कि देखिए S S C M T S में बच्चे ज़्यादा हैं, इस वजह से आपका जो एस एस सी ने पेपर को पोस्टपोन किया है और उसमें हर तरह के लोग फॉर्म भरते हैं, तो इसलिए उसमें संख्या बहुत ज़्यादा हो जाती है। और जो बैंक के जो एग्जामिनेशन होते हैं उसमें स्टूडेंट की संख्या कम होती है एसएससी के अपेक्षा। तो एसएससी का पोस्टपोन करना ठीक है, जायज़ है, समझ में आता है, लेकिन बैंक अपने पंक्चुअलिटी के मामले में काफ़ी मायने रखता है और एसएससी अपनी पंक्चुअलिटी के मामले में आप सभी जानते हैं कि क्या स्थिति है एसएससी की, ठीक है। तो कुल मिला के आप सभी से इतना कहना चाहूँगा, अगर एसएससी पोस्टपोन की है अपना एग्जाम तो इसका कोई मतलब नहीं है, लेकिन आप वहीं पे देख सकते हैं बिहार कोऑपरेटिव बैंक का एडमिट कार्ड आया है और आपका जो SBI clerk examination है वो आपका जुलाई में ही कंडक्ट होगा, ये तय है, ठीक है। अगर 10 जुलाई को नहीं होता तो 11, 12, 13 के बीच में हो सकता है, और अगर इसके बाद अगर कराती है, 15 के बाद अगर प्रीलिम्स एग्जामिनेशन होता है तो आपका मेंस एग्जामिनेशन है वो थोड़ा सा पोस्टपोन होगा, यानी कि मिड अगस्त तक जा सकता है। एटलीस्ट आपको 15 टू 20 डे का आपका गैप मिलेगा प्रीलिम्स और मेंस के बीच में। तो कुल मिला के आप सभी अपने एग्जामिनेशन को लेके प्रिपेयर रहो, अवेयर रहो। और मैं आप सभी से ये चीज़ कहना चाहूँगा, आपका एग्जामिनेशन अगर जुलाई में होता है तो भी ठीक है, जुलाई के बाद होता है तो भी ठीक है, लेकिन आप सभी को तो अपनी प्रिपरेशन करनी चाहिए, हमेशा कर उसमें लगे रहने चाहिए। आपका थोड़ा सा गैप आपके एग्जामिनेशन के लिए बहुत ही खतरा हो जाएगा, क्योंकि आप सभी को पता है कि जहाँ पे एक ब्रेक थ्रू होता है किसी भी एग्जामिनेशन के प्रिपरेशन में, वहीं पे आपकी स्पीड और एक्यूरेसी थोड़ी सी डाउन हो जाती है। और आप सभी को पता होगा कि ऑनलाइन एग्जामिनेशन या फिर बैंक एग्जामिनेशन में स्पीड और एक्यूरेसी का कितना मायने होता है। तो आपकी जो डेली की प्रैक्टिस, डेली का जो हैबिट होगा वो आपके एक्यूरेसी और स्पीड को बहुत मजबूत करेगा और उसमें बूस्ट करेगा आपकी तैयारी को। तो आप सभी ये मान के चलो कि हमारा एग्ज़ाम कभी भी हो, लेकिन हमारी तैयारी अच्छी होनी चाहिए। अगर ये आप मान के चलते कि मेरा एग्ज़ाम अगर कल ही एडमिट कार्ड आ जाए, परसों मेरा एग्ज़ाम रहे, तो भी आपको उस हिसाब से प्रिपेयर रहना चाहिए, ठीक है। तो कुल मिला के मैं आप सभी से इतना ही कहना चाहूँगा कि आपका एग्जामिनेशन कोशिश तो एसबीआई की जहाँ तक है वो जुलाई में ही कंडक्ट करवाने की है। और आप सभी इस बात को लेके इतना भी मत खुश होना कि अभी तक एसएससी की तरफ से, सॉरी एसबीआई की तरफ से कोई नोटिस नहीं आया है। आपने पिछले साल भी देखा कि 10 दिनों में ही उसने प्रीलिम्स और मेंस को कंडक्ट करवा लिया था, ठीक है। और आपने पिछले साल ये भी देखा कि आरआरबी का जो एग्ज़ाम था, RRB PO clerk का, 12-13 में था पेपर, लेकिन उसने एडमिट कार्ड इशू किया था आठ, आठ तारीख को, ठीक है। तो कुल मिला के एडमिट कार्ड लेने में कितना गैप था आप सभी देख ही गए होंगे, ठीक है। तो इसलिए मैं आप सभी से यही कहना चाहूँगा कि जब भी पेपर हो आपका, आपकी तैयारी अच्छी होनी चाहिए, कंप्लीट होनी चाहिए और आप अच्छा परफॉर्म करो, इस हिसाब से आपकी तैयारी होनी चाहिए, पेपर कभी भी हो, ठीक है।
और आपने अगर देखा था पिछली बार जो आरआरबी का एग्ज़ाम हुआ था उसमें सात तारीख को आरआरबी ने नोटिस निकाला क्या कि हम जो है यानी कि आरआरबी वो जो पीओ का एग्ज़ाम है वो बारह और तेरह को कंडक्ट नहीं करवाएगी, लेकिन आठ तारीख को इसने एडमिट कार्ड पीओ के एग्जामिनेशन का निकाला था, ठीक है। तो इसलिए बैंक अनिश्चितताओं का एक एग्ज़ाम होता है, उसके लिए आप रूटीन से थोड़ा सा वाकिफ़ हो तो उसमें पंक्चुअलिटी बहुत ज़्यादा होती है और वो जल्दी से जल्दी अपने काम को ख़त्म करना चाहते हैं। तो इसलिए आप सभी अपनी तैयारी को लेकर अवेयर रहो और एकदम प्रिपेयर रहो, ठीक है। आपका प्रिपेयर पेपर जो है कभी भी हो, आज हो कल हो दस दिन बाद हो, आपकी तैयारी अच्छी होनी चाहिए, ठीक है। और आप स्टूडेंट हो तो आपके मन में ये चीज़ नहीं आना चाहिए, कभी भी नहीं आना चाहिए कि जो आपका पेपर है वो पोस्टपोन्ड हो या फिर अगर नहीं हो रहा है तो हम अभी आराम कर लेते हैं। आराम देखिए आप तब भी कर सकते हो जब आपका आपका पेपर क्लियर हो जाए, आप किसी जॉब के लिए पूरी तरह से एक तरह से फ्री हो जाए, मतलब प्रीलिम्स ख़त्म हो जाए, मेंस ख़त्म हो जाए, अगर इंटरव्यू हो तो इंटरव्यू ख़त्म हो जाए, डिस्क्रिप्टिव हो तो डिस्क्रिप्टिव ख़त्म हो जाए, तब आप तो आराम ही करना है। लेकिन अभी एक थोड़ा सा एक ऐसा दौर है जिसमें आपको थोड़ा सा आराम को त्यागना पड़ेगा, तो इसलिए आप अपनी तैयारी को करते रहो, अच्छे तरीके से करते रहो, उसमें जुटे रहो। और पेपर क्या है, आज नहीं होगा तो कल तो होगा ही होगा, ठीक है। तो दोस्तों कुल मिला के मैं आप सभी से इतना ही करना चाहूँगा, पेपर कभी भी हो आप अपनी तैयारी को करते रहो, लगे रहो उसमें, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, और मैं आप चाहूँगा कि आप सभी पोस्टपोन को लेकर इतना ना हेजिटेट रहो या फिर परेशान हो कि आपका जो एग्ज़ाम है इस पोस्टपोन के चक्कर में ही ख़राब हो जाए, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही, और आशा करता हूँ आप सभी बात को समझे होंगे, ठीक है। धन्यवाद।